बारत माता की कारकम में उपस्तित त्रिपुरा के राजपाल श्री सत्यदेव नारायन आर्यजी यहां के लोकपीय मुख्यमंत्री स्री मानिक साहा जी केंद्रीय मंत्री मंडल में मेरी सहयोगी प्रतिमा भॉमिक जी त्रिपुरा विधान सभाग अध्यक्ष श्री रतन चक्रबर्ती जी उपस्तित मंत्री स्री जिष्णुदेव वर्मा जी मेरे मित्र सांसर्थ स्री विप्लव देव जी त्रिपुरा सरकार के सभी सम्मानिक मंत्रिगार और मेरे प्यारे त्रिपुरा व्यास्यों नवश्कार खुलुमाखा माता त्रिपुरा सुन्द्रीर पुन्यो भुमिते एसे आमी निजे के भन्यो मोने करची माता त्रिपुरा सुन्द्रीर एई पुन्यो भुमिते आमार प्रोनाम जनाई सबसे पहले तो मैं आप सबकी सर जुका करके माफी मांगता हूँ क्योंकि मुझे करीब दो घंटे आने में देर हो गई मैं मिघाले में था महाँ समय जरा जादा गया और मुझे बताया गया कि कुछ लोग तो ग्यारा बारा बजे से बैटे हैं आप लोगों ने यह जो कस्ट उठाया और इतने आशिरवाद देने के लिए रुके रहे मैं आपका जितना अभार व्यक्त करो इतना कम है मैं सबसे पहले त्रिपुरा के लोकाब का अभिरन्दन करता हूँ कि आप सबके प्रयास से यहां स्वच्चता से जुड़ा बहुत बड़ा अभियान आपने चलाया है बीते पांच बर्सों में आपने स्वच्चता को जन अंदोलन बनाया है इसी का परणाम है कि इस बार त्रिपुरा छोटे राज्यों में देश का सबसे स्वच्च राज्य बनकर उपरा है साथियों मा त्रिपुरा सुन्द्री के आशिरिवात से त्रिपुरा की विकास यात्रा को आज नई बुलंदी मिल रही है कनेक्टिविटी, स्कील डेवलप्मेंट और गरीबों के घर से जुड़ी सभी योजनाओं के लिए आप सभी को बहुत बहुत बदाई आज त्रिपुरा को अपना पहला डेंटल कॉलेज मिला है इससे त्रिपुरा के युवां को यहीं पर डॉक्तर बनने का आउसर मिलेगा आज त्रिपुरा के दो लाग से अधिक गरीब परिवार अपने घर में नए पक्के घर में गरह प्रवेश कर रहे है इन में से अधिक तर घरों की मालकें हमारी माताए बेहने है और आप सबको पता है ये एक एक घर लाखों रुपियों का बना है बहुत सी बेहने ऐसी है जिनके नाम पर पहली बार कोई संपती दर्ज हुई है लाखों रुपियों के मकान की मालकें मैं इन सभी बेहनों को आज त्रिपुरा की धर्ती से अगर तला की धर्ती से मेरे त्रिपुरा की माताओ बेहनों को लखपती बनने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ गरीबों के घर बनाने में त्रिपुरा देश के अग्रणी राज्यों में है मानिक जी और उनकी टीम बहुत प्रसंशनिय काम कर रही है और हम तो जानते हैं हमारो यहां तो कोई रात को एक असरेता है तो भी जिन्दगी भर आसिर्वाद मिलते हैं यहां तो हरे को सरपरपक की चत मिली है इसलिए त्रिपुरा का भरपूर आसिर्वाद हम सब को मिल रहा है और मैं एरपोर्ट से यहां आया थोड़ी देर इसलिए भी जादा हो गई पूरे रास्ते पर एरपोर्ट कितना दूर है वो आप जानते हैं रास्ते भर दोनों तरफ जिस प्रकार से जन सलाव उम्टा था लोग बारी मातरा में आकर क्या अशिरवाद दे रहे से जितने लोग यहां है शायद उतसे दसगुना से ज़्यादा लोग रोड पर आशिरवाद देने के लिए आये थे मैं उनको भी प्रणाम करता हूँ जैसा मैंने पहले करा मैं इससे पहले मेगाले में नौर्थ इस्टन काउंसिर की गोर्डन जुबिली उसकी मिटिंग में था इस भैटरक में हमने आने वाले वर्षों में त्रिपुरा सही नौर्थ इसके विकास से जुड़े रूड मैप पर चर्चा की मैंने वहां अस्ट लक्ष्मी यानि नौर्थ इसके आठ राज्यों के विकास के लिए अस्ट आधार आठ बिंदूं की चर्चा की त्रिपुरा में तो डबल इंजिन सरकार है ऐसे में विकास का ये रोड में यहां तेजी से मैदान में उतर रहा है इसमें और अधिक गति आए ये प्रयास हम कर रहे हैं साथियों डबल इंजिन सरकार मनने से पहले तक सिर्प दो बार त्रिपुरा की नौर्थ इसकी चर्चा होती थी एक जब चुना होते थे तब चर्चा होती थी और दूसरा जब हिंसा की गटना होती थी तब चर्चा होती थी अब बक्त बदल चुका है आज त्रिपुरा की चर्चा स्वच्छता के लिए हो रही है इंफ्रास्ट्रक्टर के विकास के लिए हो रही है गरीबों को लाखों गर मिल रहे हैं इसकी चर्चा हो रही है जुड़े इंफ्रास्रेक्टर के लिए केंद्र सरकार हजारों करोड रुपिय दे रही है और यहां की सरकार उसे तेजी से जमीन पर उतार करके साकार कर रही है आज देखिए त्रिपुरा में नेशनल हाईवे का कितना विस्तार हो चुका है पिछले पांच वर्षों में कितने नए गाउं सडकों से जुड़े है आज त्रिपुरा के हर गाउं को सडकों से जोडने का काम तेजी से चल रहा है आज भी जिन जड़कों का सलान्यास हुआ है उससे त्रिपुरा का सडक नेटवर्ग और ससक्त होने वाला है अगर तला बाइपास से राजधानी में ट्राफिक की व्यवस्ता और बहतर होगी जीवन आसान होगा साथियों अब तो त्रिपुरा के जरिये नौर्थ एस्ट इंटरनेशनल ट्रेड का भी एक गेटवे बन रहा है अगर तला अखावरा रेल्वे लाइन से व्यापार का नया रास्ता खुलेगा इसी तरह भारत, थाइलेंड, म्यानमार, हाइवे जैसे रोड इंट्रास्ट्रक्टर के जरिये नौर्थ एस्ट दूसरे देशों के साथ सम्मंदों का द्वार भी बन रहा है अगर तला में महराजा बीर विक्रम एरपोर्ट पर भी इंट्रनेशनल टर्मिनल बनने से देश विदेश के लिए कनेक्टिविटी आसान हुई है इससे त्रिपुरा नौर्थ एस्ट लिए महत्वपूर्ण लॉजिस्टिक्स हब के रुपे विच्सित हो रहा है त्रिपुरा में इंटरनेट पहुँचाने के लिए जो परिश्ट्रम हमने किया है उसका राब आज लोगों को मिल रहा है विशेश कर मेरे नवजवानों को मिल रहा है डबल इंजिन सरकार मनने के बाद त्रिपुरा की अनेक पंचायतों तक आप्टिकल फाइबर पहुचा है साथियों भाजपा की डबल इंजिन सरकार सिर्फ फिजिकल और डिजिटल इंफ्रासेक्टर भी नहीं बलकि सोशल इंफ्रासेक्टर भी भी बल दे रही है आज भाजपा सरकार की बहुत बड़ी प्राफिक्ता ये है कि इलाज घर के नदीक हो, सस्ता हो, सबकी पहुच में हो इसमें आउश्मान भारत योजणा बहुत काम आ रही है आउश्मान भारत योजणा के तहट नौर्थ इसके गावों में साथ हजार चे अधीख हेल्थ एन्वेलनेस सेंटर स्विक्रुत हो चुके हैं इसमें से लगबग एक हजार सेंटर यहीं त्रिपुरा में बनाए जा रहे हैं इन सेंटर्स में हजारों मरीजों की कैंसर, डायबिटीज जैसी अनेक गंबीर बिमारियों के लिए स्क्रिनी हो चुकी है इसी प्रकार आयुशमान भारत पी एम जै योजना के तहट त्रिपुरा के हजारों गरीबों को पांच लाख उर्पिय तक के मुप्त इलाज की सुविदा मिली है साथियों, तॉयलेट हो, बिजली हो, गैस कनेक्शन हो, इन पर पहली बार इतना व्यापक काम हुआ है अब तो गैस ग्रीड भी बड़ा है, त्रिपुरा के घरों में पाइप से सस्ती गैस आए, इसके लिए डबल इंजिन सरकार तेजी से काम कर रही है हर गर पाइप से पानी पहुँचाने के लिए भी डबल इंजिन सरकार डबल स्पीड से काम कर रही है त्रिप तीन वर्षों में ही त्रिपुरा के चार लाख नए परिवारों को पाइप से पानी की सुभीदा से जोड़ा गया है 2017 से पहले त्रिपुरा में गरीबों के हक के राशन में भी लूट होती थी आज डबल इंजिन सरकार हर गरीब तक उसके हिस्से का राशन भी पहुचा रही है और भीते तीन वर्षों से मुप्त राशन भी उपलब्द करा रही है साथियों ऐसी सभी योजनाओं की सबसे बड़ी लाभारती हमारी माताएं बहने है तिर्पुरा की एक लाख से अधिक गर्बवती माताओं को प्रदान मंत्री मात्रू बंदना योजना का भी लाभ बिला है इसके तहर हर माता के बैंक खाते में पोशक आहार के लिए हजारों रुपिये सीधे जमा किये गए है आज अधिक से अधिक डिलिवरी अस्पतालों में हो रही है जिससे मां और बच्चे दोनों का जीवन बच रहा है त्रिपुरा में बहनों बेटियों को आत्म निर्भर बनाने के लिए जिस प्रकार यहां सरकार कदम उठा रही है वो भी बहुत प्रसंसनिया है मुझे बताया गया है कि महिलाओं के रोजगार के लिए सेक्ड़ो करोड रुपिय का विशेश पैकेज सरकार ने दिया है डबल एंजिन सरकार के आने से त्रिपुरा में महिला सेल्फ एल्प्स ग्रूप की संख्या में नव गुना वृत्ति हुई है भाई और बेनों दसकों तक त्रिपुरा में ऐसे दलों ने सासन किया है जिनकी विचारदारा महत्वक खो चुकी है और जो अवसरवाद की राजनीती करते है जुनों ने त्रिपुरा को विकास से बंचित रखा त्रिपुरा के पास भी जो संसाधन थे उनका अपने स्वार्थ के लिए उप्योग किया इससे सबसे ज़्यादा नुक्सान गरीब को हुआ युवाओं को हुआ किसानों को हुआ और मेरी माताओ बेहनों को हुआ इस प्रकार की विचारदारा इस प्रकार की मानसिक्ता से जनता का लाप नहीं हो सकता ये केवल नेगेविटिविटी फ्यलाना जानते हैं इनके पास कोई पॉजिटिव एजेंडा नहीं है ये डबल इंजिन सरकार ही है जिसके पास संकल्प भी है और सिद्धी के लिए सकारात्मग रास्ता भी है जबकि निराशा फ्यलाने वाले लोग रिवर्ज गियर में चलते हैं जब त्रिपुरा में एक्सेलेटर की जरूरत है साथियों सत्ता भाव की इस राजनीति ने हमारे जनचातिय समाज का बहुत बड़ा नुक्सान किया आदिवासी समाज को जनचातिय क्षेत्रों को विकांच से दूर रखा गया भाजपा ने इस राजनीति को बदला है यही कारण है कि आज भाजपा आदिवासी समाज की पहली पसंद है अब यह भी गुजरात में चुनाऊ हुए है गुजरात में भाजपा को 27 साल बाद भी प्रतन जीत मिली है उसमें जनचातिय समाज का बहुत बड़ा योगदान है आदिवासीयों के लिए आरक्षित 27 सीटों में से 24 सीटे बीजेपी ने जीती है साथियों अटल जी की सरकार ने सबसे पहले आदिवासीयों के लिए अलग मंत्रान है अलग बजेट की व्यवस्ता की जबसे आपने दिल्ली में हमें अउसर दिया है तबसे जनचातिय समुदाय से जुड़े हर मुद्दे को हमने प्रात्पिक्ता दी है जनचातिय समुदाय के लिए जो बजेट 21,000 करोड रुपिय था वो आज 88,000 करोड रुपिय है इसी प्रकार आदिवासी छात्र छात्राओं की छात्र बुर्ति भी दो गुने एक लबे मोडल स्कूल थे वहीं आज ये संख्या 500 से अधिक पहुंच रही है त्रिपुरा के लिए भी विच्छे अधिक ऐसे स्कूल स्विक्रत हुए है पहले की सरकारे श्रिप आठ दस वन उत्पादों पर ही MSP देती थी भाजपा सरकार नब्बे नब्बे वन उपजों पर MSP दे रही है आज आदिवासी छेत्रों में 50,000 से अधिक बंदन केंद्र है जिन से लगबग 9,000,000 आदिवासीों को रोजगार मिला है इस मैंसे अधिक तर हमारी बहने है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने बांस के उप्योग को व्यापार को जन जातिये समाज के लिए सुलब बनाया साथियों ये भाजपा सरकार है जिसने पहली बार जन जातिये गवरव दिवस को महत्वब समझा है पंदरा नवेंबर को भगवान बिर्शाम मुंडा के जन्म दिवस को जन जातिय गवरव दिवस के रुपें देश भर में बनाने की शुरुवात भाजपा सरकार ने की देश की आज़ादी में जन जातिय समदाय के योगदान को भी आज़ देश दुनिया तक पहुंचाया जा रहा है आज देश भर में दस ट्राइबल फ्रीडम फाइटर मुजियम बनाए जा रहे हैं यहां त्रीपुरार में भी हाल में ही राष्टपति स्रीमति द्रौपति मुर्मुजीने महराजा बिरेंदर किसोर मानिक्य संग्रहाल और संसकृति केंदर की आधार चिला रक्की है त्रिपुरा सरकार भी जनजातिय योगदान और संस्कृति के प्रतार प्रसार के लिए निरंतर प्रयास कर रही है त्रिपुरा की जनजातिय कला संस्कृति को आगे बढ़ाने वाली वुभूतियों को पत्म सम्मान देने का सोभग्य भी भाजपा सरकार को ही मिला है ऐसे ही अनेक प्रयासों का परणाम है कि त्रिपुरा सहीद पुरे देश में जन जातिय समुदाय का विश्वास भाजपा पर सबसे अधीक है भाई और मैंनों डेबल इंजीन सरकार का प्रयास है कि त्रिपुरा के छोटे किसानों छोटे उद्यमियों उनको सबसे बहतर अवसर मिले यहां का लोकल कैसे ग्लोबल बने इसके लिए प्रयास किये जा रहे हैं आज त्रिपुरा का पाइनेपल विदेशों तक पहुंच रहा है यही नहीं सेंकडों मैट्रिक टान अन्यफल सबजियां भी आज मंगलादेश जर्मनी दुबई के लिए यहां से एक्सपोर्ट हुए हैं इसे किसानों को उपच्का अधिक दाम मिल पा रहा है त्रिपुरा के लाखो किसानों को पी-एम किसान सम्मान निदी से भी अभी तक पांसो करोड रुपे से अधिक मिल चुके हैं आज जिस प्रकार त्रिपुरा में भाजपा सरकार अगर भूड इंडिस्ट्री को बल दे रही है उसके सार्थक प्रणाम आने वाले कुछ सालों में आएंगे इससे त्रिपुरा की युवाओं को नए आउसर मिलेंगे कमाई का नाया माध्यम मिलेगा साथ योग सबसे बड़ी बात ये है कि त्रिपुरा अब शान्ति और विकास के रास्ते पर चल पड़ा है अब त्रिपुरा में विकास का डबल एंजीन परणाम दे रहा है मुझे त्रिपुरा की जनता के सामर्थ पर पूरा बरोसा है विकास की गति को हम और तेज करेंगे इसी विश्वास के साथ आज त्रिपुरा के उजवल भविश्चे के लिए जिन योजनाओं का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है मैं फिर से एक बार त्रिपुरा वास्यों को सुपकामनाई देता हूँ बधाई देता हूँ और आने वाले काल काल में त्रिपुरा नई उचाईयों को प्राप्त करें इसी अपेक्षा गेजार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की भारत माता की हालो अश्कुंख धन्यवाद ए बंगा अंतुरी क्रितक गदाग आपन कोची भारतेर मानुनियों प्रुधान मुंत्री सुध्यों स्री नरेंद्रों मोटीची महुद आएके उनार मुल्लों